अगर तुम मॉक टेस्ट में 120 से कम नंबर स्कोर कर रहे हो या फिर 120 के आसपास स्कोर कर रहे हो, then this video is going to be highly beneficial for you. सबसे पहली चीज़ हमें ये रियलाइज़ करनी होगी कि अगर मॉक टेस्ट में हमारे 120 से कम नंबर आ रहे हैं तो हम कोई बहुत ही ज़्यादा बड़ी फंडामेंटल मिस्टेक कर रहे हैं। ऑब्वियसली सिर्फ एक वीडियो की मदद से मैं तुम्हारी सारी प्रॉब्लम्स को तो सॉल्व नहीं कर पाऊंगा, बट एक मेजर मिस्टेक है जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स कमिट करते हैं जिनके ड्रास्टिकली लो स्कोर्स आते हैं, और मैं उस मिस्टेक के सोल्यूशन के बारे में बात करने वाला हूँ। And that is trying to do everything perfectly. हम दिन में 12 घंटे पढ़ने का टारगेट बनाते हैं, पर हम सिर्फ 2-3 घंटे की पढ़ाई के बाद ही डिस्ट्रैक्ट या फिर इरिटेट हो जाते हैं। हम तीनों सब्जेक्ट्स को एडवांस लेवल पर मास्टर करने की कोशिश करते हैं, पर हम एक सब्जेक्ट के किसी एक चैप्टर को Mains लेवल पर भी मास्टर नहीं कर पाते। और जब हम टेस्ट देने के बाद रिजल्ट को देखते हैं तो उसमें नंबर होते हैं 10, 20, 30, 40, 50, 80, 90 या फिर 120। इट डजेंट मीन कि 10 नंबर लाने वाला और 120 नंबर लाने वाला सेम है। डेफिनेटली दोनों की प्रिपरेशन स्ट्रेंथ के बीच में ज़मीन आसमान का अंतर है, दोनों की टेंडेंसीज के बीच में ज़मीन आसमान का अंतर है। पर ये एक बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। आई इंट्यूटिवली थिंक कि ज़्यादातर लोग इसे कमिट करते हैं। अगर तुम करते हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। All right, so coming back to it, जब रिजल्ट हमारे सामने आता है तो हमें बहुत ज़्यादा शॉकिंग फील होता है, या फिर जब हम दिन में पढ़ रहे होते हैं, 12 घंटे का हमारा टारगेट होता है और हम सिर्फ 2-3 घंटे पढ़ पाते हैं, और रात को हम देखते हैं कि मैं सिर्फ 2-3 घंटे पढ़ा, तो हम डिप्रेस हो जाते हैं। यहाँ से ओवर थिंकिंग की साइकिल शुरू होती है और वो हमारी ख़राब प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा ख़राब बना देती है। और ये cycle on and on, on and on ज़्यादातर JEE एस्पिरेंट्स के साथ चलती रहती है। एंड एट द एंड वो या तो बस JEE Mains क्वालिफाई कर पाते हैं या फिर JEE Mains क्वालिफाई भी नहीं कर पाते। Now how to solve this thing, how to get out of this loop. I will explain this to you with the help of an example. कुछ लोग होते हैं जिनको सिगरेट पीने की बहुत ज़्यादा आदत होती है, ऐसे लोगों को अपन चेन स्मोकर बुलाते हैं। कोई भी इंसान सिगरेट पीने के पहले दिन पे चेन स्मोकर नहीं बनता। वो पहले एक सिगरेट पीता है, हफ्ते भर रोज़ एक पीता है, फिर दो पीने लग जाता है, फिर तीन पीने लग जाता है, फिर चार पीने लग जाता है, फिर पूरे डब्बे खाली करने लग जाता है। सो धीरे धीरे करके उसे सिगरेट पीने की आदत लगती है। Same is with this JEE preparation. हालांकि ये डिफरेंस है, सिगरेट पी के उसे इंस्टेंटली बहुत ज़्यादा अच्छा फील हो रहा है और JEE प्रिपरेशन में थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, फिर एग्जाम होता है, उसमें नंबर इंप्रूव होते हैं, तब अच्छा फील होता है। The principle that I want you to derive from this story is कि make small improvements, drastic targets मत बनाओ। अगर तुम्हारी टेंडेंसी दिन में 6 घंटे पढ़ने की है तो 7 घंटे का टारगेट बनाओ, 12 घंटे का टारगेट मत बनाओ। एक हफ्ते तक 7 घंटे के टारगेट को 90% से ज़्यादा कंप्लीट करो, उसके बाद इस टारगेट को 8 घंटे का कर दो, 8 घंटे के बाद अगले हफ्ते 9 घंटे का कर दो, और इस तरह से 12 घंटे को चेस करो। अगर तुम्हारे टेस्ट में 20, 30, 40, 50, 60, 70 नंबर आ रहे हैं तो डोंट थिंक कि अगले टेस्ट में तुम सीधे 200 नंबर ले आओगे। अगर तुम्हारे 50 मार्क्स आ रहे हैं तो सोचो कि अगले टेस्ट के लिए मैं इतना पढ़ूँ कि मेरे श्योर शॉट 70 मार्क्स तो आ ही जाएँ, इससे कम तो बिल्कुल भी ना आए। और ये एनालाइज करो कि 70 टू 80 मार्क्स लाने के लिए तुम्हें कितना कितना पढ़ने की ज़रूरत है। टू स्कोर 70 मार्क्स तुम्हें पूरी शीट सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें शीट का एक पर्टिकुलर पार्ट पूरी तरह से अच्छे से करने की ज़रूरत है। ऐसे में तुम कुछ सब्जेक्ट्स को कुछ टाइम के लिए कॉम्प्रोमाइज़ भी कर सकते हो। It could be like skipping advance level problem solving for some time and giving that time into strengthening the concepts of that chapter and strengthening mains level problem solving as well.
I am again telling you this is very very important. बहुत सारे स्टूडेंट्स जिनके कम मार्क्स आ रहे होते हैं, 60, 70, 80, 90 का एवरेज आ रहा होता है, वो in most of the cases में अपनी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक चेंजेस नहीं ला पाते, just because they chase perfection. और आफ्टर 5 टू 6 मंथ्स जब तुम देखोगे कि हर टेस्ट में तुमने कैसे धीरे धीरे अपने नंबर 15 15 20 20 नंबर इंक्रीज करे, you will become a great example of what a consistent hard worker is. अगर तुम्हारे एक टेस्ट में 50 नंबर आए और अगले टेस्ट में तुम्हारे एकदम से 150 आ जाए तो ये तो मिरेकल हो जाएगा भाई। And I prefer being a consistent hard worker than being a miracle. I hope ये वीडियो तुम्हारे लिए बेनिफिशियल रही होगी और तुम कल से डेली बेसिस पे थोड़े थोड़े इंप्रूवमेंट्स करने वाले हो। डेफिनेटली मैंने तुम्हारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करी, पर हो सकता है कि ये एक मेजर प्रॉब्लम काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की सॉल्व हो गई हो। और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं जो जेई एस्पिरेंट्स डेली बेसिस पे फेस करते रहते हैं। To know more about the solutions of them तुम चैनल पे वीडियोस को सर्व कर सकते हो और जो सीखोगे उसे अप्लाई करना मत भूलना। Alright guys, so that's all for this video. See you in the next one. I hope you will apply it for sure. If you will apply it then tell me in the comment section by saying I will apply it.